हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ayurved itihas के टॉपिक्स के बारे में, और इसके अलावा मैं आपको इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि इस आयुर्वेद के इतिहास की जो टोटल वेटेज है वो कितना है। और इसके अलावा सबसे सीक्रेट जो चीज़ है वो ये है, वो इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि जो ayurved ka itihas है और जो padarth vigyan है, इस padarth vigyan के और आयुर्वेद के इतिहास के syllabus को आसानी से आप जो है वो दोनों को कंबाइंड फॉर्म में और दोनों को एक ही जगह जो है वो किस बुक से पढ़ सकते हो, तो इस बुक के बारे में भी जो है मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। padarth vigyan में जो पेपर सेकंड है, उस पेपर सेकंड के अंदर सेकंड पार्ट, पार्ट ए और पार्ट बी है, जिनमें से अगर अपन सेकंड पार्ट की बात करते हैं तो सेकंड पार्ट में आपको जो है वो ayurved itihas पूछा जाता है। जो ayurved itihas है उसकी अगर उसके नंबरिंग की बात करते हैं, उसके मार्क्स की बात करते हैं, वो 25 नंबर का होता है आउट ऑफ 100 में से। और इस आयुर्वेद के इतिहास में जो सबसे पहला टॉपिक आता है वो है इतिहास निरूपण, मतलब कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ हिस्ट्री। इसके अंदर आपको बताया जाएगा कि इतिहास जो है उस इतिहास शब्द की निरुक्ति क्या है, इतिहास शब्द की व्युत्पत्ति क्या है, और उसके अलावा जो इतिहास है उस इतिहास के ज्ञान की आवश्यकता जो है क्यों पड़ी, और उसके बाद में जब आप इतिहास का ज्ञान ले लेते हो तो ज्ञान लेने के बाद में जो आपको हिस्ट्री पढ़ाई जा रही है इस पदार्थ ज्ञान के अंदर, इस आयुर्वेद के अंदर, उस हिस्ट्री का जो है महत्व क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, इसके बारे में जो है आपको इस रिप्रेजेंटेशन ऑफ हिस्ट्री इतिहास निरूपण टॉपिक में जो है वो पढ़ाया जाएगा। उसके बाद में चलते हैं अगले टॉपिक की, तो अगला टॉपिक है संहिता काल के ग्रंथकार। इस संहिता काल के ग्रंथकार में आपको बताया जाएगा कि संहिता काल जो है वो क्या है, उसके बाद में इसका इंट्रोडक्शन आपको बताया जाएगा। उसके बाद में जो प्रमुख ग्रंथकार है उन प्रमुख प्रमुख ग्रंथकार के बारे में जो है आपको डिटेल में जो है बताया जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के रूप में अगर बात करते हैं तो जैसे महर्षि पुनर्वसु आत्रेय हो गया, महर्षि धन्वंतरी हो गया, महर्षि चरक हो गया, महर्षि सुश्रुत हो गया, इन सभी के बारे में जो है आपको डिटेल में पढ़ाया जाएगा। उसके बाद में आयुर्वेद के इतिहास में जो अपना थर्ड टॉपिक है वो थर्ड टॉपिक है संहिताओं के टीकाकार। जो संहिताओं के टीकाकार है उस टीकाकार के अंदर जो है वो आपको जो टीकाकार है जो कि कमेंटेटर है, जब इन ग्रंथों को लिखा जा रहा था तो लिखने के बाद में इनमें जो अलग अलग तरह की कमेंट्री जो की गई थी वो कौन कौन से कमेंटेटर जो है वो कमेंटेटरों के द्वारा जो है वो कमेंट्री की गई थी, अलग अलग टीकाकार ने जो टिप्पणियाँ की उन टिप्पणियों के बारे में जो है आपको इसमें बताया जाएगा। जिसमें सबसे पहला आपको जो पढ़ना है वो है इसका इंट्रोडक्शन। उसके बाद में इंट्रोडक्शन के बाद में हर एक चक्कर पर हर हर एक टीकाकारक जो है उस टीकाकार के बारे में जो है आपको विस्तार में जो है पढ़ना है। जिसके अंदर सबसे पहले इसके बारे में आपको इंट्रोडक्शन, उसके बाद में जो है चक्रपाणि, फिर डल्हण, फिर अरुण दत्त, और इसके अलावा जो भी बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे टीकाकार जो कि जिन्होंने जो है वो इसकी कमेंटेटरी करने में, इसकी टीका करने में अपना जो योगदान दिया उनके बारे में आपको पढ़ाया जाएगा। तो हेमाद्रि हो गया, गंगाधर हो गया, ये दूसरे टीकाकारक है जिनके बारे में भी आपको इस आयुर्वेद के इतिहास वाले टॉपिक में जो है वो पढ़ना है। इसके बाद में जो चौथा टॉपिक है वो है संग्रह काल के ग्रंथकार। संग्रह काल के ग्रंथकार में आपको जो है वो इसका बारे में इंट्रोडक्शन बताया जाएगा। उसके बाद में जो भी ग्रंथकार थे, जिसके अंदर ग्रंथकार है, उन ग्रंथकार का जो है आपको वर्णन जो है बताया जाएगा, जिसके अंदर ग्रंथकार माधवकर की बात होगी, माधव माधवकर के बारे में बताया जाएगा। उसके बाद में सारंगधर के बाद में, इसके अलावा जो है भाव मिश्र है, इस भाव मिश्र के बारे में भी आपको जो है वो इस ऑथर ऑफ इस इस ऑथर ऑफ संग्रह काल वाले टॉपिक में जो है आपको बताया जाएगा। उसके बाद में जब आयुर्वेद जो है वो डेवलप हो रहा था, आयुर्वेद जो है वो अपने प्रगतिशील मार्ग पे था, अपना जो विकास जब आयुर्वेद का हो रहा था, तो उस आयुर्वेद के इतिहास, आयुर्वेद के विकास के दौरान अलग अलग जो लेखक आए जो कि मॉडर्न टाइप के, अगर मॉडर्न टाइप मॉडर्न टाइम के हिसाब से जो है वो इसके डेवलपमेंट की बात करें तो इसमें सबसे पहले जो है आपको मॉडर्न टाइप के अंदर मॉडर्न टाइप के जो भी लेखक थे, जो भी ऑथर थे, उसको बताया जाएगा पाँचवें टॉपिक के अंदर। तो सबसे पहले आपको इसमें इंट्रोडक्शन पढ़ाया जाएगा। उसके बाद में जो है वो गणनाथ सेन हो गया, स्वामी लक्ष्मी राम हो गया, इन सभी के बारे में, और इसके अलावा जो भी मॉडर्न टाइप के मॉडर्न टाइप में जो है वो इसमें काम कर रहे थे, इस आयुर्वेद के आयुर्वेद को आगे बढ़ाने के लिए जो अपना हेल्प कर रहे थे, जो मदद कर रहे थे, इन सब के बारे में जो है वो आपको विस्तार में जो है वो इस आधुनिक काल के लेखक के अंदर टॉपिक में जो है पढ़ाया जाएगा। इसके बाद में छठा टॉपिक जो आता है वो छठा टॉपिक है अपना ग्लोबलाइजेशन ऑफ आयुर्वेद। मतलब कि आयुर्वेद का जो है वो जब आयुर्वेद विकास कर रहा था तो आयुर्वेद जो है वो केवल इंडिया में ही सीमित नहीं था। इंडिया से जो दूसरी कंट्री, अदर कंट्री जैसे कि नेपाल, श्रीलंका, भारत है ना, भूटान, इन सभी में जो है वो इसका जो है वो ग्लोबलाइजेशन मतलब दूसरे देशों में भी जो है इस आयुर्वेद का विस्तार हो रहा था। तो आयुर्वेद का विस्तार दूसरे देशों में किस तरह से हुआ, इसके बारे में जो है आपको ग्लोबलाइजेशन ऑफ आयुर्वेद वाले टॉपिक में जो है वो बताया जाएगा। इसके बाद में आयुर्वेद का दूसरे देशों पर जब ये बढ़ रहा था तो बढ़ने के दौरान इसका जो है दूसरे देशों पर क्या इफेक्ट हुआ, दूसरे देशों ने जो है वो अपनी चिकित्सा के अंदर इसको किस तरह से अप्लाई किया और इसके बारे में, और उसके अलावा जो है वो दूसरे देशों ने जो है आयुर्वेद को किस तरह से अपनाया, इन सभी के बारे में जो है आपको ग्लोबलाइजेशन ऑफ आयुर्वेद वाले टॉपिक में जो है वो पढ़ने को मिलेगा। इसके बाद में अगर अगले टॉपिक की बात करते हैं सातवें नंबर के टॉपिक की, तो सातवें नंबर का टॉपिक है कि जब देश की आज़ादी हुई, देश आज़ाद होने के बाद मतलब कि स्वतंत्रता के बाद में आयुर्वेद का जो विकास है, आयुर्वेद का जो डेवलप है, डेवलपमेंट है वो किस तरह से हुआ, इसके बारे में जो है आपको इस सातवें नंबर के सेवन्थ नंबर के टॉपिक में स्वतंत्रता के बाद आयुर्वेद का विकास इस वाले टॉपिक में जो है पढ़ना है। इसके अंदर आपको क्या बताया जाएगा कि अलग अलग समितियाँ जो है वो बनी, उसके अलावा अलग अलग समितियों का जो है गठन किया गया इस स्वतंत्रता के बाद में, जिसके अंदर चोपड़ा समिति होगी, उसके अलावा बोर समिति होगी, इन सब के बारे में जो है आपको इसमें बताया जाएगा। उसके बाद में आयुष समिति, जो आयुष समिति है, उसके अलावा सी जो है, उसके अलावा अलग अलग जो रिसर्च सेंटर जो है वो इस आयुर्वेद के अंदर डेवलप होना शुरू हुए, उनका जो है वो अलग अलग रिसर्च सेंटर को जो है बनाना शुरू किया गया। तो इसके बारे में जो है आपको इसमें बताया जाएगा। उसके अलावा कॉलेज होगी, उसके अलावा शैक्षणिक स्तर पर जो है वो किस तरह से आयुर्वेद जो है वो आगे बढ़ रहा था, इन सब के बारे में जो है आपको इस स्वतंत्रता के बाद का आयुर्वेद का जो विकास है इस वाले टॉपिक में जो है वो बताया जाएगा। फिर नंबर का टॉपिक है ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट। जो ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट है इसमें सबसे पहले तो आपको ये बताया जाएगा कि एक्चुअल में जो एक्ट है वो है क्या, एक्चुअल में एक्ट जो है वो किसके लिए अप्लाई हुआ है और एक्चुअल में जो एक्ट है वो क्यों जो है वो इसके अंदर जो है वो बताया गया है। इसके बारे में आपको इंट्रोडक्शन, उसके बाद में इसके अंदर चैप्टर जो है वो कौन कौन सा है और उसके अलावा इसका शेड्यूल जो है वो क्या था, इसके बारे में जो है आप इस आपको जो है इस ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट वाले टॉपिक में बताया जाएगा। इसके बाद में नब्बे टॉपिक की तरफ चलते हैं तो नौवां टॉपिक है कि नेशनल लेवल पे और इंटरनेशनल लेवल पे आयुर्वेद की जो लोकप्रियता, आयुर्वेद को जो लोग पसंद करने लगे उसके बारे में आपको बताया जाएगा कि लोगों के अंदर जो है आयुर्वेद का क्या इफेक्ट हुआ और उसके अलावा जो है वो इसके अंदर जो है वो दूसरे देशों का पर जो है वो दूसरे देशों का जो आयुर्वेद के अंदर विश्वास है वो किस तरह से जो है वो डेवलप हुआ। उसके अलावा अलग अलग तरह के जो न्यूज़पेपर्स, अलग अलग तरह के जो पत्र पत्रिकाएँ हैं वो विकसित, वो जो है वो पब्लिश हुई, जिससे जो है वो इस आयुर्वेद की जो है वो लोकप्रियता, इस आयुर्वेद का जो विस्तार है वो विस्तार केवल अपने देश तक ही नहीं बल्कि विदेशों तक जो है किस तरह से गया, इसके बारे में भी जो है आपको इस नब्बे टॉपिक के अंदर, मतलब नब्बे टॉपिक राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आयुर्वेद के लोकप्रियता वाले में जो है बताया जाएगा। इसके बाद में दसवां और लास्ट टॉपिक है अपना, वो है कि जब आयुर्वेद आगे बढ़ रहा था, आयुर्वेद जो है अपने प्रगतिशील मार्ग पे है, प्रगतिशील मार्ग पे है और बढ़ता रहेगा, तो इस दौरान जो वर्ल्ड वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है डब्ल्यू एच ओ जो है, उस डब्ल्यू एच ओ ने किस तरह से आगे आयुर्वेद को जो है प्रमोट करने, आगे आयुर्वेद को ले जाने में जो है वो हेल्प की, इन सभी के बारे में जो है आपको इस विश्व स्वास्थ्य संगठन का आयुर्वेद की लोकप्रियता में क्या क्या महत्व रहा, मतलब क्या काम, क्या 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 महत्व है, इनके बारे में जो है आपको इस वाले टॉपिक में पढ़ना है। तो गाइज ये था आज का हमारा टॉपिक ayurved itihas, जिसके अंदर टोटल मैंने आपको दस टॉपिक बताए। इन दस टॉपिक के अंदर जो है आपका आयुर्वेद का इतिहास जो है कंप्लीट हो जाता है, जो कि टोटल मिलाकर के ट्वेंटी फाइव नंबर का आता है सेकंड पेपर में आउट ऑफ हंड्रेड में से। और मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में एक चीज़ कही थी कि मैं आपको इस मैं आपको इनके लिए जो सबसे Best book है जिसमें आप आयुर्वेद का इतिहास और padarth vigyan का जो भी syllabus है उसको आप अच्छे तरीके से पढ़ पाओ, अपने सी सी I am के syllabus के अकॉर्डिंग जो है आप उसको पढ़ पाओ। इसके लिए मैंने आपके आपको शुरुआत में कहा था कि मैं आपको जो है सबसे Best book के बारे में बताऊंगा। तो वो Best book जो है वो प्रबोध येरावर के नाम से है, और जो प्रबोध येरावर की ये बुक है ये बहुत अच्छी बुक है। इसमें आपको जो है वो लाइन टू लाइन जो है हर एक चीज़ समझ में आएगी और आयुर्वेद की चीज़ को मॉडर्न के साथ में कंपेयर करते हुए इसमें आपको बताया जाएगा कि जो है वो किस तरह से चीज़ें जो है अप्लाई हो रही है। इसके अलावा इसमें आपको एक और चीज़ है कि जो भी चीज़ आपको पढ़, जो भी चीज़ आपको पढ़ाई जाएगी उसका एक डायग्रामेटिक फॉर्म जो है आपको मिलेगा ताकि आप उसको जो है वो आसानी से समझ सको। उसके अलावा इसमें जो है आपको जो है वो डायग्रामेटिक फॉर्म में भी जो है चीज़ें बताई जाएगी। तो अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है वो आपके लिए सबसे बेस्ट बुक जो है वो है प्रबोध येरावर, जो कि आपको आसानी से जो है वो किसी भी मार्केट शॉप में जो भी आयुर्वेद की दुकान है उसमें जो है आपको आराम से मिल जाएगी। तो गाइज़ ये था आज का हमारा टॉपिक।